वेलकम बैक टो माई चैनल आसका वीडियो काफी इंपोर्टेंट है क्योंकि आज इस वीडियो में हम देखेंगे अगर आपका SBA के साथ पैन कार लिंक नहीं है तो कैसे आप उसे ऑनलाइन लिंक कर सकते हैं तो इसके लिए आपके पास इंटरनेट बैंकिंग होना मेंडेटरी है आपके पास SBA होना भी मेंडेटरी है तो अगर आप SBA यूज करते हैं तो सबसे पहले यहां पर लाइब दिखाऊंगा कैसे किया जाता है तो यहां अगर एप में M-PIN डाल जा है M-PIN डालने के बाद इस तरीके से लॉगिन हो जाता है लॉगिन करने के बाद आपको सबसे पहले नीचे आना है और नीचे लेप साइड में आपको देखने को मिलता है सब्सक्राइब करने के बाद आपको राइट साइड में देखने को मिलता है वी ?! पूर आपको यहाँ aunt click करने आपका मोबाइल नंबर इमेल आईडी और पैन काड आपका कोरेस्पांड仃 एडरेस तørहाँ पयेए उपको धिकने को मिल जाता है तो आपको simply करना क्या है नीचे आपको देखने को मिलता है pen card का link का option इसमें मेरा pen card पहले से link किया हुआ है अगर आपका pen card link नहीं है तो साइट साइड में edit का option देखने को मिलता है pen का option उसमें click कर देना है क्लिक काने के बाद यहां पर एको Pan-card डाल देना है और मैं आपको दिखाऊंगा कि Pan-card डालकर क्या करना है तो मेरा Pan-card यहां पर पहले एंटर कर लूँगा I have Pan-card एंटर कर दिया और एंटर काने के बाद नीचे आप देख सकते हैं लिखा हुआ कि Pan is already registered यानि मेरा PAN Card नमबर और रिजिस्टर किया हुआ है तो अगर आपका PAN Card रिजिस्टर नहीं होगा तो नीचे आपको Next बटन देखने को मिलेगा उस Next बटन में आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपके सब्सक्राइब करेंगे तो आपका PAN Card आपका एकाउंट के साथ लिंक होगा बहुत आसान से तरीका है कोई भी से आसानी से कर सकते है अगर पैन लिंक में किसी तरह का कोई प्रब्लम आता है तो आप मुझे कॉमेंट जरूर कीजिए और अगर इस चैनल पर नए है चैनल को अ है